अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये हमारे साथ एक क्वेश्चन है FindCriticalVaule, यानी इसके लिए हम CriticalValue फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये क्वेश्चन अगेन लिखते हैं, f of x equal to two x three minus three x square minus seventy two x plus fifteen. अब हम इसके लिए डेरिवेटिव लेते हैं, d by d x, d by d x, यानी हमने दोनों साइड पे डेरिवेटिव ले लिया। तो ये हमारे साथ एफ प्राइम एक्स की बराबर हो गया और इसका डेरिवेटिव हमारे साथ है टू मल्टीप्लाई थ्री यानी सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, minus three multiply two six x हो गया और माइनस सेवेंटी टू आ गया। और ये डेरिवेटिव ऑफ कांस्टेंट हमारे साथ ज़ीरो की बराबर है, तो हम ज़ीरो यहाँ पे नहीं लगाते हैं। तो अब हम यहाँ पे सिक्स कॉमन लेते हैं, तो सिक्स हमारे साथ कॉमन हो गया, एक्स माइनस ट्वेल्व हो गया इक्वल टू ज़ीरो। अब हम सिक्स को बोथ साइड पे डिवाइड करते हैं, तो ये हमारे साथ x square minus x minus twelve आ गया। तो अब हम यहाँ पे एफ प्राइम एक्स यानी ज़ीरो की बराबर करते हैं और ये फॉर्म हम अपनी जगह पे लिखते हैं x square minus x minus twelve equal to zero. तो अब हम यहाँ पे सिंपली फैक्टराइजेशन लेते हैं, यानी फैक्टराइजेशन यानी एक्स स्क्वायर और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करें तो ये हमारे साथ माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर की बराबर है। अब हम ए से टू फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे जो हमें माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर दे दे, और जब हम इसको एड एंड सब्ट्रैक्ट करें और वो हमें माइनस एक्स दे दे, तो हमारे साथ four x minus four x plus three x जो है वो माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर देता है, और जब आप इसको एड एंड सब्ट्रैक्ट करें तो वो आपको माइनस एक्स देगा। तो हम इसकी जगह पे यानी ये दो फैक्टर लगाएंगे, तो x square minus four x plus three x minus twelve अपनी जगह पे आ गया। अब हम यहाँ पे कॉमन लेते हैं तो एक्स हमारे साथ कॉमन हो गया, इन दोनों फैक्टर में हमारे साथ थ्री कॉमन है तो एक्स माइनस फोर आ गया। अब इन दोनों में से हम एक लेते हैं यानी एक्स माइनस फोर लगाएंगे और ये दोनों हम एक साथ लिखेंगे एक्स प्लस थ्री, तो x minus four equal to zero हो गया और इसी तरह x plus three equal to zero हो गया। तो x अपनी जगह पे आ गया और ये फोर हम यहाँ पे शिफ्ट करते हैं तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये थ्री हम यहाँ पे शिफ्ट करते हैं तो ये हमारे साथ माइनस थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सिंपली CriticalValue जो है वो हमारे साथ यानी फोर कामा माइनस थ्री आ गया। तो इसी तरह हम CriticalValue को फाइंड करेंगे।
अब हम क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन हम अगेन लिखते हैं one by three x cube minus x square minus fifteen x plus six. अब हम इसके लिए डेरिवेटिव लेते हैं तो ये हमारे साथ एफ प्राइम एक्स की बराबर हो गया और ये हमारे साथ three multiply one three by three आ गया और ये इसकी पावर से वन माइनस हो गया तो ये हमारे साथ टू हो गया, माइनस टू मल्टीप्लाई वन यानी टू आ गया और इससे वन माइनस हो गया तो सिंपल एक्स आ गया, minus fifteen multiply one fifteen आ गया और प्लस सिक्स यानी कांस्टेंट ऑफ डेरिवेटिव हमारे साथ ज़ीरो की बराबर है तो हम यहाँ पे ज़ीरो पुट करते हैं। अब ये थ्री और थ्री कैंसिल हो गया तो हमारे साथ x square minus two x minus fifteen आ गया। तो अब हम इसको f dash x equal to zero करते हैं तो x square minus two x minus fifteen equal to zero हो गया। अब हम यहाँ पे फैक्टराइजेशन लेते हैं तो इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करें तो ये हमारे साथ माइनस फिफ्टीन एक्स स्क्वायर की बराबर है। अब हम ए से टू फैक्टर मल्टीप्लाई करेंगे जो हमें फिफ्टीन दे दे और जब हम इसको प्लस माइनस करें और वो हमें माइनस टू एक्स दे दे तो वो है हमारे साथ three multiply minus five x. तो इसकी जगह पे हम यानी ये दो फैक्टर लगाएंगे तो x square minus plus three x minus five x minus fifteen आ गया इक्वल टू ज़ीरो। अब इन दोनों में से हम कॉमन लेते हैं तो एक्स प्लस थ्री आ गया और इसमें हम यानी फाइव कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस और माइनस प्लस थ्री आ जाएगा। तो एक्स माइनस फाइव एक साथ लिखे ब्रैकेट में और एक्स प्लस थ्री में से हम एक लिखेंगे। तो अब हम इसको इक्वल टू ज़ीरो करते हैं और x plus three equal to zero. अब x हमारे साथ तो अपनी जगह पे आ गया और ये फाइव यहाँ पे शिफ्ट करें तो ये प्लस फाइव हो गया और x अपनी जगह पे हमने लिखा और ये थ्री यहाँ पे शिफ्ट करें तो ये हमारे साथ माइनस थ्री हो गया। तो हमारे साथ CriticalValue यानी सी डॉट वी यानी CriticalValue हमारे साथ फाइव कामा माइनस थ्री की बराबर है। ये हमारे साथ CriticalValue हो गया।